नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग तो एपल ले काल आपना 2020 का नया iPad Pro लांज किया है हर बर की तरह इस बर भी इसमें प्रोसेसर का अपग्रेट है लेकिन इसमें जो इस बर का अपग्रेट वो थोड़ा सा अलग है जनरेली क्या होता है? अपग्रेट आपने स्मार्टफोन के लिए इस्तामल करता है A10, A11, A12 यह सब कुछ और जो टैबलेट उसके लिए इस्तामल करता है उस प्रोसेसर के पीछे बस एक एक जुड़ा होता है जिसे की प्रोसेसर का ओभरोल साइज थोला सा बड़ा होता है क्योंकि वो एक टैबलेट ग्रेट प्रोसेसर है तो इसका मांदब ए जो निया बाला टैबलेट इसमें होना चाहिए था आपल एट्वेल एक्स या फिल ए थार्टी एक्स लेकिन इस बार इसमें यूज हुआ है एपल एट्वेल जेट मन्द एक भिलकुल नया सीरीस का प्रोसेसर तो इस वीडियो में आपको दिखाऊँगा जो इस जेनरेशन का टैब्डेट प्रोसेसर आयपल एक्स अर इस जनरेशन का टैब्ड़ एट प्रोसेसर जो किया एप़ एट्वेल इस या डिफरेंस है या फिर नहीं अगर difference है तो कितना जाता difference है तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो बेना कोई बाग कर आए और एक वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पर नहीं तो चैनल के प्सक्राइब देजेना अगर वीडियो पसंद आए तो प्रेटे को लाइक देजेना और Apple A12X Bionic launch हुआ है 2020 quarter 1 पे इसका मतलब लगबग 15 साल पुराना Apple A12X प्रोसेसर है दोने प्रोसेसर दोनों में core count और जो overall speed बहुत सेमी होगा दोने प्रोसेसर 7nm आर्किटेक्टर पे बनाए लेकिन यहां पर मुझे थोला सा confusion है कुछ वेबसाइट पे ऐसा लिखा है कि यह जो Apple A12Z A7nm आर्किटेक्टर पे बनाए कुछ वेबसाइट पे ऐसा लिखा है कि यह जो प्रोसेसर A7nm प्लस आर्किटेक्टर पे बनाए लेकिन अगर यह 7nm प्लस होता है तो इसमें पिछले जनेरेशन से और भी ज्यादा ट्रांजिस्टर को यूज किया जाएगा करें तो दोनों प्रोसेसर तो ओक्ता कोर प्रोसेसर है लेकिन उसमें जो कोर बोधर असल 4 प्लस 4 आर्किटेक्टर पर बेस्ट है मतलब 4 high-performance score 4 low-performance score और same configuration A12Z में भी अविलेबल है जो दोनों प्रोसेसर का हम लो प्रोसेसर कोर कहते है उसे ही Apple कहता है को प्रोसेसर तो दोन यह Apple का graphics card दुनिया का सबसे बहतर graphics card मना जाता है और Apple अपना जो tablet में जो graphics card यूज करता है उसका quality वो desktop लेवल के बड़ाबर होता है तो Apple A12Z में 7 core graphics card यूज कर यूज कर आगा है लेकिन Apple A12Z में 8 core graphics card यूज कर यूज कर यूज कर आगा है इसका मनदब graphics card के मामले में इसमें बहुत ज़्यादा अपग्रेड होगा और अगर मैं AI मतलब artificial intelligence chip की बात करू तो दोनों में same quality का chip यूज कर आगा है दोनों में 8 core AI चे विस्तमल किया है लेकिन Apple A12Z में जो AI का performance वोगा 5 TOPS से थोड़ा सा ज्यादा और अगर मैं Antutu benchmark score की बात करू तो देख सकते क्योंकि दोनों में CPU के मामले में उतना ज्यादा difference नहीं, memory, user interface दोनों में उतना ज्यादा difference नहीं बस graphics card के मामले में थोड़ा सा difference है इसलिए Apple A12X का जो Antutu score वोगे 7 लाग के आसपस और Apple A12Z का जो Antutu score वोगे 7 लाग 12,000 के आस 45,000 और Apple A12Z का जो graphics card score वोगे 373,000 जो की बहुती ज्यादा अपग्रेड है तो आप बढ़िए इस वीडियो के conclusion की आपने पूरे वीडियो में देख लिया, generally Apple अपने हर एक processor के बीच में जो performance increase करता है वोगे बहुती बढ़िया होता है लेकिन Apple A12X से Apple A12Z में उतना ज्याद performance increase हमें नहीं मिलता, हाँ, थोड़ा बहुत increase है, मतलब CPU के मावले में थोड़ा से increase और GPU के मावले में बहुत ज्यादा increase है, लेकिन उतना भी ज्यादा increase नहीं है कि हम इस एक proper upgrade कहा सके, तो आज का वीडियो आई तक उमीदे ए छोटा सा comparison को बसंदाया होगा, फीचर में साथ है, मुझे निशे कॉमेशनेकर में बताना, मैं उसके इपर वीडियो जालोर बनाऊंगा, तो मिलता अगले वीडियो पे तब तक, stay tuned and always remember, think positive, be positive, thank you